डॉक्टर jaishankar को देखा क्या बातें करता है? डॉक्टर jaishankar ने कहा और उसने यूरोपियंस की आंखों में आंखें डाल के कहा।
चीमा साहब आरज़ू डर गई, देखो India बोल रहे हैं, आरज़ू डर गई, आरज़ू डर गई, कहते हैं यार हमारी
नहीं, मैं नहीं डरी, मैं नहीं डरी, मैं नहीं डरी।
नहीं, आरज़ू ਨੂੰ बेचारी ਨੂੰ ਹਾਲੀ ਪਤਾ।
जान।
जय हिंद दोस्तों, modi days में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज Pak media बात कर रहा है कैसे pakistan जब तक खुद से सच नहीं बोलेगा और भारत को हर चीज़ के लिए दोष देना बंद नहीं करेगा तब तक pakistan की हालत ठीक नहीं होगी, क्योंकि pakistan अपने साथ झूठ बोल के कभी तरक्की नहीं कर सकता और ना ही pakistan की जो प्रॉब्लम है उसे सुलझा सकता है। तो pakistan को पहले अपने आप से सच कहना चाहिए और उसके बाद दुनिया से सच कहना चाहिए। और इसके एग्जाम्पल के रूप में उन्होंने कहा है कैसे bilawal भुट्टो ने अमेरिका जाके ये कहा है कि वो रशिया से तेल नहीं खरीद रहे, जबकि pakistan के अंदर वो कह रहे हैं कि वो रशिया से तेल खरीद रहे हैं। तो ऐसे pakistan दुनिया से झूठ बोलता है। तो दोस्तों, ये वीडियो बहुत ही मज़ेदार है, तो इसे आप पूरा जरूर देखिएगा। तो चलिए और इंतजार न करके ये वीडियो देखते हैं।
जो आपने जो बात करी है वो बड़ी अच्छी बात करी है कि क्या pakistan को India की तरफ एलिगेशंस लगाने चाहिए और वगैरह वगैरह, अ, और, और अफगानिस्तान की तरफ ध्यान देना चाहिए। मेरा ये एज अ गुड नेबर मेरा ये एडवाइस ये रहेगा, वैसे उसकी कोई वैल्यू नहीं है, लेकिन एडवाइस ये रहेगा कि आप अफगानिस्तान को प्लीज मत देखिए, आप अंदर देखिए, लुक इनवर्ड्स। आप ये सारी चीजों को रिव्यू कीजिए कि आप कहाँ खड़े हैं, क्या, क्या पॉलिसी लेके चल रहे थे, क्यों चल रहे थे और ये क्या सिचुएशन में आ गए हैं आप। आप इस चीज की डिबेट कीजिए, डिबेट को रोकिए मत। जो चीज पार्लियामेंट में होनी चाहिए वो आप, अ, सोशल मीडिया पे ना करें, पार्लियामेंट में डिस्कशन करें, क्योंकि आप डेमोक्रेसी हैं, आपका आइन शायद डेमोक्रेसी की तरफ ही इशारा करता है, तो आपको उन चीजों में ध्यान देना चाहिए। आप मैनेज, देखिए आप उस चीज को मैनेज कर रहे हैं, उसके ऊपर, अ, लीपा पोती कर रहे हैं, उसको कहीं से शील्ड कर रहे हैं, कहीं फोकस कर रहे हैं, ऐसे नहीं चलेगा। आपको ऑल राउंड ओवरऑल डिस्कशन करके और आपको इंटरनल मैकेनिज्म्स ठीक करने पड़ेंगे, आपको अपना हिसाब किताब चेंज करना पड़ेगा, आप उसी तरीके से नहीं चल सकते। और आप, अ, टॉप गियर में और ये दुश्मनी को कायम रखेंगे तो नुकसान आपका होगा। आपने देखा ये, अ, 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 ये हिना रब्बानी खर या आपके सनाउल्लाह या bilawal, इनके जो स्टेटमेंट आए इंडियन मीडिया ने नहीं उठाया।
वो डिस्कशन ही नहीं है, it is out of the discourse. तो आप अपने लोगों को ही गुमराह कर रहे हैं या आप उन, उनके साथ ही धोखा दे रहे हैं।
हम्म, हम्म,
आपको वहां फोकस करना चाहिए, ऐसा एज अ गुड नेबर, ऐसा मेरा ये एडवाइस है। आ, बाकी तो खैर जो भी है जी।
बिल्कुल बिल्कुल सही। लास्ट में मैं चीमा साहब आपसे पूछना चाहूंगी कि ये जो बार बार हम अ, india की तरफ इशारा करते हैं, बार बार कश्मीर की बात करते हैं, यूनाइटेड नेशन में बात करते हैं, कहेंगे कि जी यूनाइटेड नेशन में जाके बात करेंगे, क्या ये अ, इस तरफ इशारा नहीं करता कि इसकी वजह से जो है डिफेंस बजट और दूसरी तरह के जो फंड्स होते हैं वो लेने की कोशिश हमेशा हमेशा से की जाती है, जिससे कॉर्नर के प्लॉट्स और क्या कुछ कहा जाता है कि दुबई के भी प्राइस हाई हो जाएगी। तारड़ साहब ने कहा था, तारड़ साहब को पकड़ ले जाके, उन्होंने कहा था कि यूके की भी प्राइस हाई हो जाएगी, अमेरिका में भी जो है पैसा घूम के आ जाएगा।
आरज़ू डर गई, आ, आ, आरज़ू चीमा साहब आरज़ू डर गई, देखो india बोल रहे हैं, आरज़ू डर गई, आरज़ू डर गई, कहते हैं यार
नहीं, मैं नहीं डरी, मैं नहीं डरी, मैं नहीं डरी,
नहीं, आरज़ू नु बेचारी नु हाली पता नहीं सवाल किंज करना है ना।
हमारी जान
देखिए वो पूछना चाहती पर उन्हें समझ ही नहीं आ रही मैं सवाल किंज।
नहीं नहीं मैं नहीं डरी, नहीं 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 नहीं, मैं मैं डरी नहीं, डरती नहीं, मैं कह रही हूँ, मैं कह रही हूँ, नहीं।
डर गई, डर गई, डर गई, वाह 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 वाह, हो गया, हो गया, हो गया, चलो भी।
नहीं नहीं चलो डर, देखिए डरना भी अक्लमंदी होती है।
अब आप लोग दोनों तो बाहर बैठे हुए हैं ना, मैं इधर हूँ तो इसलिए मेरी गर्दन पतली है।
सुने, डरना भी। अब bilawal को पता है मैं अमेरिका आया हूँ, अगर मैं अमेरिका आया हूँ और मैं यहाँ पे बैठ के तो फैसला करने लगा हूँ कि मैंने अमेरिका से कोई मदद लेनी है, तो इस बात से मुकर जो कि रशिया से हम तेल लेने का प्लान कर रहे हैं। भाई डॉक्टर jaishankar को देखा क्या बातें करता है? डॉक्टर jaishankar ने कहा और उसने यूरोपियंस की आंखों में आंखें डाल के कहा और अमेरिकन्स की आंखों में आंखें डाल के कहा कि भाई हम तेल ले रहे हैं क्योंकि मेरे लिए इंपॉर्टेंट मेरी अवाम है। सो अब ये देखें कि ये चीजें जो हैं pakistan का जिसे कहते हैं ना केस जो है, उस केस में भी बड़े झोल हैं। सो ये जो चीजें हैं, ये जो डबल स्पीक इसे आप कह लें, मतलब मुझे तो इस चीज से बड़ी शर्मिंदगी हो रही है। भाई आप मीडिया को डिफेंड करें, आप उनको कहें जिस तरह jaishankar ने यूरोप और अमेरिका को कहा कि भाई यूरोप भी तो oil ले रहा है, तो हमें ये जो, जो सीधी बात है वो करनी चाहिए। जरूरी नहीं हर दफा सच जो झूठ बोला जाए, सच बोलना भी थोड़ा बहुत जो है ना वो बहुत जरूरी है। अगर हम थोड़ा बहुत सच बोलेंगे तो बहुत सारे हमारे मसाइल जो हैं वो अच्छे हो जाएंगे। अब ये, ये कह देना, अ, कि जी, अ, pakistan जो है वो, अ, अ, एक तरफ, अ, रशिया से तेल नहीं ले रहा और एक तरफ रशिया से तेल ले रहा है, कमाल हो गई। ये फॉरेन मिनिस्टर ही अगर क्लियर नहीं है, अगर आपकी सरकार ही क्लियर नहीं है, अब ये ना हो कि ये कह दें कि फॉरेन मिनिस्टर पीएमएलएन का है, दूसरी जमात का, और, अ, फाइनेंस मिनिस्टर पीपल्स पार्टी का। अब पीपल्स पार्टी अमेरिका से ताल्लुकात ठीक करना चाहती है, फाइनेंस मिनिस्टर जो है वो आके तरले कर गया अमेरिकियों के भाई कि ये हमें थोड़ा डिस्काउंट दें, इस तरह हमारे साथ ना करें।
और उधर जो है डॉक्टर jaishankar जो है वो दंदना रहा है। सो मेरा ख्याल है कि सीधी बातें करनी चाहिए, ये नहीं कहेंगे जी हम तो रशिया से परसू भी नहीं कर रहे। फाइनेंस मिनिस्टर और एनर्जी मिनिस्टर चीखें मार रहे हैं कि हमारी डील होगी, आप कह रहे हैं हम तो परसू ही नहीं कर रहे।
चलिए दोस्तों, इस वीडियो पे बात करते हैं। तो pak media ने सही कहा कि जब तक pakistan खुद से सच बोलना नहीं सीखेगा तब तक pakistan की प्रॉब्लम ठीक नहीं होगी, क्योंकि अफगानिस्तान से जो भी प्रॉब्लम है pakistan उसके लिए भारत को दोष देता है, जो बिल्कुल गलत है। इसके पीछे पूरा इतिहास है। तो pakistan अगर भारत को दोष दे के चुप हो जाएगा और कुछ नहीं करेगा तो असल जो प्रॉब्लम है वो कभी भी सॉल्व नहीं होगी। और pakistan का जो अफगानिस्तान के साथ असल प्रॉब्लम है अगर वो सॉल्व नहीं हुआ तो अफगानिस्तान से pakistan में हमले बंद नहीं होंगे। तो इसलिए pakistan को खुद से सच बोलना सीखना चाहिए और pakistan के अंदर जो भी प्रॉब्लम है उसके लिए उन्हें भारत को दोष ना देके असल जो प्रॉब्लम है उस पर फोकस करना चाहिए ताकि वो प्रॉब्लम सॉल्व हो। भारत को दोष देके pakistan की कोई प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगी। और असल जो प्रॉब्लम है pakistan का, pakistan का आइडेंटिटी क्राइसिस है। pakistan ये मानना ही नहीं चाहता कि pakistan कभी भारत का हिस्सा था, तो इसीलिए कभी वो अरब बन जाते हैं, कभी टर्किश और कभी ईरानियन। तो pakistan अगर अपने साथ सच बोलेगा कि वो कहाँ से आया है तो pakistan का जो आइडेंटिटी प्रॉब्लम है वो भी सॉल्व हो जाएगा। तो pak media ने सही कहा कि pakistan अगर खुद से सच बोलना सीख जाए तो pakistan के 90% प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगे। और आखिर में मैं ये कहूँगा कि मुझे नहीं लगता कि pakistan खुद से सच बोलना कभी सीखेगा, क्योंकि pakistan ने अगर खुद से सच बोलना शुरू कर दिया तो pakistan में जो पॉलिटिकल पार्टी है वो इलेक्शन कैसे लड़ेंगे, क्योंकि वो इकोनॉमी पर तो इलेक्शन नहीं लड़ते, वो तो इस पर लड़ते हैं कि कौन ज़्यादा एंटी india है। जैसे आपने bilawal भुट्टो का बयान सुना ही होगा। तो मुझे नहीं लगता कि pakistan कभी सच बोलना सीखेगा खुद को। तो चलिए देखते हैं कि फ्यूचर में क्या होता है। दोस्तों, ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you very much.